नीतीश कुमार मुख्यमंत्री थे, मुख्यमंत्री हैं, मुख्यमंत्री रहेंगे। Bihar Politics के पेच समझिए। सोशल मीडिया में नीतीश कुमार को लेकर एक बात लगातार कही जा रही है कि यह पहले ऐसे शख्स हैं जो मुख्यमंत्री पद पर रहते हुए मुख्यमंत्री बनने के लिए मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देकर फिर मुख्यमंत्री बन जाते हैं। दरअसल महागठबंधन और एनडीए दोनों खेमों के लिए नीतीश कुमार जरूरी और मजबूरी रहे हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने अपना इस्तीफा राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर को देने के बाद और इसके साथ ही उन्होंने महागठबंधन की सरकार से नाता भी तोड़ लिया। अब वह एनडीए खेमे में आकर नई सरकार में भी मुख्यमंत्री पद की शपथ ले ली। यानी बिहार में गठबंधन तो बदल गया, लेकिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ही बने, ये बात बिल्कुल पक्की है। बता दें कि नीतीश कुमार को पाला बदल राजनीति का माहिर कहा जाता है, लेकिन जदयू नेताओं का कहना है कि वह तो अपनी जगह ही रहते हैं, बल्कि उन्हें समर्थन देने वाले पाला बदलते हैं। यहाँ के खास बात ये भी बता दें कि सीएम नीतीश बीते पांच वर्षों के भीतर तीसरी बार मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। कुछ इसी लीक पर सोशल मीडिया में नीतीश कुमार को लेकर एक बात लगातार कही जा रही है कि यह पहले से शख्स हैं जो मुख्यमंत्री पद पर रहते हुए मुख्यमंत्री बनने के लिए मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देकर फिर मुख्यमंत्री बन जाते हैं। दरअसल बिहार की राजनीति में एक बात बीते 18 वर्षों से ध्रुव सत्य है कि नीतीश कुमार ही मुख्यमंत्री रहेंगे। हालांकि थोड़े दिनों का एक पीरियड जब 2013 में उन्होंने जीतन राम मांझी को अपनी कुर्सी सौंप दी थी, इस अवधि को छोड़ दे तो बीते 2005 से बिहार के मुख्यमंत्री पद पर नीतीश कुमार काबिज हैं। नीतीश कुमार नौवीं बार बने बिहार के सीएम। बता दें कि नीतीश कुमार अब नौवीं बार सीएम बने हैं। पहली बार 3 मार्च 2000 में, दूसरी बार 24 नवंबर 2005 में, तीसरी बार 26 नवंबर 2010, चौथी बार 22 फरवरी 2015, पांचवीं बार 20 नवंबर 2015, छठी बार 27 जुलाई 2017, सातवीं बार 16 नवंबर 2020 और आठवीं बार 9 अगस्त 2022 को उन्होंने मुख्यमंत्री पद की शपथ ली थी। अब नौवीं बार उनके 28 जनवरी 2024 यानी आज ही शपथ लेकर फिर से बिहार के मुख्यमंत्री बन गए। एनडीए का साथ छोड़ महागठबंधन में गए थे नीतीश। बता दें कि अगस्त 2022 में नीतीश कुमार ने एनडीए का साथ छोड़ अचानक ही महागठबंधन के साथ सरकार बना ली थी। बाद 2015 में उन्होंने पुराने सहयोगी लालू यादव के साथ गठबंधन किया, लेकिन ये सरकार भी 20 महीने ही चल पाए और वर्ष 2017 के जुलाई महीने में आरजेडी से अलग होने के बाद नीतीश कुमार ने एक बार फिर एनडीए का दामन थाम लिया और भाजपा के साथ बिहार में सरकार बना ली थी। वर्ष 2014 में नीतीश कुमार को लगा था झटका। इसके पहले 2013 में नरेंद्र मोदी को भाजपा की ओर से पीएम उम्मीदवार बनाए जाने के खिलाफ नीतीश एनडीए से अलग हो गए थे।
और 17 साल पुराना गठबंधन तोड़ दिया था और 2014 में उनकी पार्टी जदयू अकेले लोकसभा चुनाव लड़ी थी। हालांकि इसमें जदयू को करारा झटका लगा था और महज दो सीटें ही जीत सकी थी। इसके बाद 2015 में फिर उन्होंने महागठबंधन के साथ मिलकर बिहार में बड़ी जीत दर्ज की और सरकार बनाई थी। पाला बदल राजनीति के माहिर हैं नीतीश कुमार। दरअसल नीतीश कुमार की शुरुआती राजनीति भी कुछ इसी तरह की रही है। वर्ष उन्नीस सौ चौरानवे में नीतीश कुमार ने अपने पुराने सहयोगी लालू यादव का साथ छोड़कर लोगों को चौंका दिया था। तब जनता दल से किनारा करते हुए नीतीश ने जॉर्ज फर्नांडिस के साथ मिलकर समता पार्टी का गठन किया था और उन्नीस सौ पचानवे के बिहार विधानसभा चुनावों में लालू के विरोध में उतरे, लेकिन चुनाव में बुरी तरह से उनकी हार हुई। भाजपा के साथ सत्रह वर्षों तक रहा गठबंधन। इसके बाद वर्ष उन्नीस सौ छियानवे में बिहार में कमजोर मानी जाने वाली पार्टी बीजेपी से हाथ मिला लिया। बीजेपी और समता पार्टी का ये गठबंधन अगले सत्रह सालों तक चला। हालांकि इस बीच साल 2003 में समता पार्टी जनता दल यूनाइटेड जेडीयू बन गई। जेडीयू ने बीजेपी का दामन थामे रखा और साल 2005 के विधानसभा चुनाव में शानदार जीत हासिल की। इसके बाद साल 2013 तक दोनों ने साथ में सरकार चलाई। Nation news bureau report. Dot.
आप सब लोगों को हम बता देते हैं कि आज हमने इस्तीफा दे दिया, समझ गए ना? आज हमने मुख्यमंत्री से इस्तीफा दे दिया और जो सरकार थी उसको भी समाप्त करने का हमने आज गवर्नर साहब को दे दिया। अरे इसलिए नौबत हुई है कि ठीक नहीं चल रहा था, तो इसीलिए थोड़ी परेशान। आप लोग तो हमसे बहुत पूछ रहे थे, हम बीच में बंद कर दिए थे कुछ बोलना, तो हम देख रहे थे, तो वही सब लोगों की राय, अपने पार्टी के लोगों की राय, चारों तरफ से राय आ रही थी, तो हमने सब लोगों की बात को सुन लिया, तो इसीलिए आज हमने इस्तीफा दे दिया। अब ये जो भी सरकार थी वो समाप्त कर दिया गया।
क्या नौबत आ गई थी गठबंधन को आपको छोड़ना पड़ा?
आप, आप नहीं, हाँ, अभी, अभी हम जो पहले गठबंधन को छोड़ के नए गठबंधन बनाए थे और जो नया गठबंधन डेढ़ महीना से बनाए थे, डेढ़ है, डेढ़ साल से, तो यहाँ पर भी जो स्थिति इधर आकर के ठीक नहीं लगी है। और जिस तरह से लोगों का दावा हो रहा था, जो इतना मेहनत किया जाता था कि वही लोग ये सब काम कर रहे हैं, तो सब जरा धीरे-धीरे लोगों को खराब लग रहा था।
अपडेट्स के लिए नेशन न्यूज़ को सब्सक्राइब करना ना भूलें और नोटिफिकेशन के लिए रेड बेल आइकन जरूर दबाएं।